हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। Welcome back once again to our YouTube channel. So guys, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सिविल इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट के लिए क्या रहने वाला है syllabus. इन डेप्थ में हम लोग डिटेल वाइज syllabus का डिस्कशन करेंगे। काफ़ी ज़्यादा आपका हेल्पफुल होने वाला है ये वीडियो। देखने के बाद आपको पता चलेगा कि मुझे किस टॉपिक में ज़्यादा फोकस देना चाहिए, अगर जिस सब्जेक्ट को मैं पढ़ रहा हूँ उसमें से भी किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये मैं जो लाया हूँ डाटा, ये official website MP sub engineer के ऑफिशियल वेबसाइट में ओल्ड पेपर को वहाँ पे अपलोड किया गया। आप चाहो तो खुद ये चीज़ कर सकते हो, लेकिन आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। पहले तीन चार साल का पेपर को डाउनलोड करना पड़ेगा, फिर पेपर पेपर के पैटर्न को देखना पड़ेगा, ओल्ड पेपर का क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया है, सब्जेक्ट वाइज वहाँ पे नहीं दिया गया, आपको मेहनत करना पड़ेगा। बट हम लोग हैं तो आपको बस छोटा सा वीडियो देखना है एंड आपको काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा कि क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना। मैं और एक बता देता हूँ, सिविल इंजीनियर का आज जो मैं डिटेल वाइज syllabus का डिस्कशन करने वाला हूँ, इसके बाद और एक वीडियो आएगा जिसमें मैं आप लोगों को बताऊँगा क्या होने वाला आपका सब्जेक्ट वाइज वेटेज, राइट। उसमें मैं स्टडी कर रहा हूँ लगभग तीन या चार साल का पेपर का पैटर्न मैं देख रहा हूँ और किस सब्जेक्ट से कि, कौन सा साल में कितना क्वेश्चन पूछा गया, उस बेसिस पे मैं आप लोग को ये बताऊंगा कि कुछ तीन चार सब्जेक्ट वैसे रहेंगे जहां से मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछा जाता है। मतलब सिर्फ आप तीन या चार सब्जेक्ट को पढ़ोगे ना तो आउट ऑफ हंड्रेड, आपको पता है कि ये जो आपका Mp sub engineer वाला है इसमें हंड्रेड रहता है नॉन टेक्निकल, हंड्रेड रहता है टेक्निकल। तो हंड्रेड में से साठ से लेकर सत्तर नंबर सिर्फ आप तीन या चार सब्जेक्ट से ला सकते हो। तो उसका काम चल रहा है, वो कंप्लीट हो जाएगा। कल एक दिन के बाद आपको वो वीडियो मिल जाएगा सब्जेक्ट वाइज वेटेज का। फिलहाल अभी हम लोग syllabus के बारे में स्टडी करते हैं आज, राइट। तो चलिए डिस्कस करते हैं। एंड अगर आप सबसे पहले तो अगर नोटिफिकेशन को अभी तक नहीं देखो, शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है तो जाइए शॉर्ट नोटिफिकेशन का वीडियो जो वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहां से जाके देख सकते हो। ये आपका थंबनेल उसका रहने वाला है। इसमें मैं आपको लोगों को सब कुछ बता दिया हूँ। जैसे नंबर ऑफ वैकेंसी आप देख ही सकते हो, ढाई हज़ार से ज़्यादा है वैकेंसी। तो इसमें मैं बताऊँ eligibility criteria क्या मांगा गया है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, एज रिलैक्सेशन कितना मिलेगा, इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे सैलरी कितना मिलेगा, कब से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, लास्ट डेट क्या रखा गया है, एग्जाम डेट जो है वो पहले ही सेट बता दिया गया है तो एग्जाम डेट कब है, सब चीज़ के बारे में यहाँ पे और बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो इसमें मैं डिस्कशन करा हूँ। फिर भी मैं आज भी क्या करता हूँ, एक ओवरऑल शॉर्ट आपको मैं बता देता हूँ ताकि जिन बच्चों को नहीं पता एक ओवरऑल पता चल जाएगा कैसा पैटर्न है। सबसे पहले नेम ऑफ अथॉरिटी का बात करेंगे तो एमपी से निकला ये फॉर्म, ठीक है, एमपी से निकला, मध्य प्रदेश से निकला है। अगर मैं बात करूँ नेम ऑफ the post तो Sub Engineer का निकला है एंड आपका जेई का निकला है, जूनियर इंजीनियर Sub Engineer. याद रखना जेई जो Post है वो डिप्लोमा वाला स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है और Sub Engineer वाला जो है वो बीई और बीटेक वाला अप्लाई कर सकता है, बीई और बीटेक वाला, यानी कि जो बीई बीटेक किया वो जूनियर इंजीनियर के Post में अप्लाई नहीं कर सकता है। जब आप फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा तब आपको पता चल जाएगा। खैर Number of vacancy आप देख सकते हो दो हज़ार, two thousand five hundred fifty seven है। कैटेगरी आपका इंजीनियरिंग जॉब है ये। इसके अलावा बात करेंगे कि डेट, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चीज़, डेट अनाउंसमेंट कर दिया गया है। आपको ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर में एग्जाम ले लिया जाएगा। तो ये सबसे जो है अच्छी बात है, एक तरह से हो सकता है कि आपको पता है कि एग्जाम कब होगा, उस बेसिस पे अपना प्रिपरेशन कर सकते हो, इजंट it. तो अभी मैं बात करूँ, अभी मैं जुलाई में वीडियो बना रहा हूँ, अगर आप एक दो दिन में देख रहे हो तो मैं आपको ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जुलाई में ये वीडियो बन रहा है, तो जुलाई का छः सात दिन मात्र बचा हुआ है, अगस्त पूरा बचा हुआ है एंड सितंबर का 24 तक बचा हुआ है। लेकिन अगर मैं बात करूँ ना कितना दिन है, तो 55 से लेकर 60 दिन आपके पास अभी है। 55 से लेकर 60 दिन, 60 दिन पूरा नहीं मैं बोलू, बोलूँगा, कितना मैं बोलूँगा मैं बता दूँ, 6 दिन इधर हो गया, उधर 30 दिन अगर मैं ले चलता हूँ, इधर 20 लेकर चलता हूँ, तो 60, 57, मतलब 60 दिन भी नहीं है, 55 टू 57 डेज आपके पास है। तो इसका कैसे आप यूटिलाइज करना पड़ेगा, इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है syllabus का स्टडी करना, सब्जेक्ट वाइज वेटेज का। इसीलिए मैंने कहा ना इसके बाद और एक वीडियो आएगा, उसको देखना ही देखना है, राइट। यहाँ तो देखना ही, लेकिन उसको भी देखना, क्योंकि वहां से आपको ये पता चलेगा कि किस सब्जेक्ट में मुझे ज़्यादा फोकस देना है। मैं मात्र आपको 3 या 4 सब्जेक्ट बताऊंगा, अगर सिर्फ आप उस सब्जेक्ट को फोकस कीजिएगा ना तो 60 से लेकर 70 नंबर आ जाएगा। आउट ऑफ 100 में उसी 3-4 सब्जेक्ट से इतना नंबर ले सकते हो। तो उसमें काम चल रहा है, एक दो दिन के बाद आपको वीडियो मिल जाएगा। खैर तो ये हो गया। एंड बात करें कब से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, अभी आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप जुलाई में देख रहे हो वीडियो तो जुलाई में आप वीडियो देख रहे हो 2022 में तो नहीं देख सकते हो। 1 अगस्त से अप्लाई कर सकते हो, 1 अगस्त 2022 से अप्लाई कर सकते हो। एंड अगर मैं बात करूंगा लास्ट डेट रखा गया 16 अगस्त तक, 16 दिन का टाइम आपको मिलेगा। कहाँ से अप्लाई करेंगे? Official website P E B dot M P dot G O V dot in, ये गवर्नमेंट वेबसाइट है एम पी का, यहाँ से जाके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं एग्जाम का। एग्जाम जो होने वाला है वो एक ही एग्जाम होने वाला है, लेकिन दो पार्ट में होगा। फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट दोनों एक ही में होगा। ऐसा नहीं मत समझिएगा कि एक दिन अलग हो एक दिन अलग हो, नहीं, पार्ट अलग अलग है, एग्जाम तो एक ही डे में होगा। पार्ट ए में आपको पूछा जाएगा नॉन टेक्निकल, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा, एक क्वेश्चन का 4 ऑप्शन रहेगा, तो नॉन टेक्निकल रहने वाला है। नॉन टेक्निकल 100 मार्क्स का रहेगा, 100 क्वेश्चन रहेगा। एंड टेक्निकल पार्ट बी में टेक्निकल रहेगा जो कि 100 मार्क्स का रहेगा। समझ आया कि नहीं? अच्छा, टाइम याद रखना, आपको 3 आवर टाइम मिलने वाला, 3 घंटा यानी कि 180 मिनट टाइम मिलेगा आपको। अच्छा, नोटिफिकेशन में अभी तक, इससे पहले भी जो एग्जाम हुआ था ना, आपको पता है कि ये नोटिफिकेशन एक बार आ चुका है 2-3 महीना पहले, जिसको विड्रॉ कर लिया गया था ये बोल के गवर्नमेंट के द्वारा, एमपी के गवर्नमेंट के द्वारा कि भाई हम लोग वैकेंसी को इंक्रीज करेंगे। हुआ तो नहीं और घट गया, एक, एक, एक हज़ार घट गया। वो बोली थी उस समय पे 3,500 के आसपास था, 3,500 के आसपास आपको अगर याद होगा तो, तो हम लोग को उम्मीद था कि 5,000 तक जा सकता है। हुआ क्या, नेगेटिव चल गया, 1,000 और घट गया और 1,000 घट के 2,500 के आसपास वैकेंसी आया है। खैर कोई नहीं, वो अब बात हो गया तो जाने दीजिए, कोई इशू नहीं है। लेकिन सिविल का काफ़ी अच्छा वैकेंसी अभी भी है, एटलीस्ट रद्द तो नहीं हुआ, हम लोग को लग रहा था कहीं रद्द ना कर दे। खैर वो जाने की बात है। कहने का मतलब ये है कि तब भी क्योंकि अभी तो फुल नोटिफिकेशन आई है, आया नहीं है, अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन आया है। एक अगस्त को जब आएगा तब पता चलेगा, पहले दे अलग बात है। लेकिन कोई भी नेगेटिव नहीं कहा गया था, it means इसमें आपको नेगेटिव नहीं है, तो 100% अटेम्प्ट करना, सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। खैर अगर ऐसा होगा तो मैं आप लोग को अपडेट कर दूंगा, आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहे। एम एम पी वाला Sub Engineer का भी या फिर कोई अदर भी एग्जाम आपका आता है, कोई भी अपडेट्स सब कुछ मैं आप लोग के लिए से लाता हूँ, रेगुलर बेसिस पे लाता हूँ। तो चैनल को अभी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, सारे पीडीएफ वगैरह मिल जाएगा, don't worry, सारा अपडेट मैं लाता हूँ। खैर ये हो गया। तो यहाँ से आपको क्या पता चला कि सर दो पार्ट रहता है। फर्स्ट पार्ट में नॉन टेक्निकल, जिसमें से आपका जीके रहता है, रीजनिंग रहता है, हिंदी रहता है, साइंस रहता है, इंग्लिश रहता है, कंप्यूटर नॉलेज से रहेगा एंड आपका मैथ पूछा जाएगा। हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा, हंड्रेड मार्क्स का रहेगा एंड हंड्रेड क्वेश्चन पूछा जाएगा टेक्निकल से। सिविल तो सिविल, जैसे आप सिविल से तो सिविल से पूछा जाएगा। टोटल 200 मार्क्स का होता है, तो 200 क्वेश्चन, नेगेटिव आपको नहीं रहता है as per as previous year. और आपका जो इससे पहले यही यही जो आपका नोटिफिकेशन जो पहले आया था तीन महीना पहले, जो जिसको विदड्रॉ कर लिया गया था, उसके अकॉर्डिंग नेगेटिव नहीं है। अगर होगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। एक तीन घंटा आपको टाइम मिलने वाला। चलिए इतना नॉलेज मैं बता दिया आप लोग को। तो now we are going to discuss about, अच्छा एक चीज मैं आप लोग को बता देता हूँ, आज मैं प्योर प्योर टेक्निकल का डिस्कशन करने वाला हूँ। क्या टेक वाला जो है ना, टेक का syllabus को मैं डिस्कशन करने वाला हूँ, because non take तो सभी के लिए कॉमन है, चाहे आप मैकेनिकल है, सिविल है, इलेक्ट्रिकल है, सबके लिए कॉमन है। तो मैं सेपरेट एक वीडियो बना दूंगा नॉन टेक्निकल का, उसमें मैं आपको बता दूंगा, दोनों चीज़ बता दूंगा। सबसे पहले एक वीडियो आएगा कि नॉन टेक्निकल का syllabus क्या है, और एक वीडियो आएगा जिसमें मैं बताऊंगा वेटेज, मतलब नॉन टेक्निकल से भी कहाँ से कितना क्वेश्चन पूछा गया है, जनरल नॉलेज से कितना क्वेश्चन पूछा गया है, रीजनिंग से, हिंदी से, साइंस से, इंग्लिश से, कंप्यूटर नॉलेज से। अब आप बोलिएगा सर आपको कहाँ से पता चलेगा डियर, तो देखो मैं आप लोग को चीज़ चीज़ दिखाता हूँ। ये जब जाइएगा ना, देखिए आपको यहाँ पे ऊपर में दिख रहा होगा, ये साइट है, गवर्नमेंट साइट है, P E B dot M P dot G O V dot in. जब इसमें लॉगिन कीजिएगा, लॉगिन करने के बाद देखो ये तो रिवाइज नोटिस है जो आप देख सकते हो, रिवाइज नोटिस है, revise notice group zero three sub engineer draftsman other post combined recruitment test twenty twenty two, right. इससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ओल्ड क्वेश्चन पेपर, जब इस ओल्ड क्वेश्चन पेपर पे आप जाओगे तो आपको दो तीन साल का ओल्ड पेपर मिल जाएगा। अब उसमें जाओ, पूरा का पूरा पेपर 200 क्वेश्चन दिया गया, टेक्निकल नॉन टेक्निकल, उसमें आप छांटो हर एक सब्जेक्ट से कितना दिया गया, आप भी ये कर सकते हो। लेकिन आपके पास टाइम नहीं, आपको पढ़ाई करना है, तो हम लोग आपके सामने हैं, हम मैं वो सभी चीज़ों का कलेक्ट करके आप लोग को बता दे रहा हूँ कि आपका क्या syllabus होने वाला है और क्या वेटेज वगैरह रहने वाला है। तो चलिए डिस्कस करते हैं syllabus के बारे में सिविल का। देखो, और यहाँ से syllabus क्या किया गया ना, एक सब्जेक्ट को तोड़ तोड़ के कर दिया गया है, तो डरना आपको नहीं है, ठीक है। देखो जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूंगा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट या फिर इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग या फिर वाटर रिसोर्सेज इंजीनियरिंग, अगर आप ध्यान दोगे ना, इन सबको हम लोग इन्वायरमेंट में ही पढ़ते हैं।
ठीक है, सिविल वाला स्टूडेंट को ये पता होगा, सभी स्टूडेंट आप लोग जानते होंगे, ये सब चीज़ हम लोग एनवायरनमेंट पढ़ते हैं। तो एक ही सब्जेक्ट इसको ब्रेकडाउन करके तीन कर दिया गया है, समझ आएगी नहीं। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं building material, soil mechanics, concrete और मशीनरी स्ट्रक्चर डिजाइन। अब देखो जैसे फ्लूइड को, फ्लूइड मैकेनिक्स को क्या, पाइप फ्लो, तो भाई साहब ये तो फ्लूइड में ही आता है। ओपन चैनल फ्लो, तो ये भी तो फ्लूइड में ही आता है। तो देखो यहाँ पे तीन तो एक ही हो गया। Then बात करेंगे यहाँ पे concrete practice planning and management का बात करेंगे, हाइड्रोलॉजी हो गया, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग हो गया जिसमें हाईवे से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है ट्रांसपोर्टेशन से, है ना। फिर आ गया hydraulic machine and hydro power, फिर design of steel structure and surveying. तो ये कुछ चीज़ें हैं, ये कुछ चीज़ें जहाँ से आपको मैक्सिमम नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे मैंने कहा कि अभी काम चल रहा है, जैसे आप समझ रहे हो ना, जो इसमें से लगभग मैं बात कर रहा हूँ आप लोग का दो हज़ार तीन तीन छः सात, समझ लो कि सात पेपर का एनालिसिस किया जा रहा है, सात साल का एक तरह से, लेकिन सात साल तो हुआ नहीं है। 2000 आप लोग का सत्रह में एग्जाम हुआ है, फिर 2000 I think 18 का पेपर है और 2020 का पेपर है, 2020 का पेपर है। इन तीन पेपर का एनालिसिस किया जा रहा है, वो भी 2017 से तीन पूछा गया था, शायद एक 2 अगस्त को, एक 3 अगस्त को और कुछ पूछा गया, मतलब तीन पेपर। तो यहाँ से तीन पेपर है ना, एंड 2018 से भी तीन पेपर आ जाएगा, एंड आपका 2020 का एक पेपर, तो सात पेपर का एनालिसिस किया जा रहा। उस बेसिस पे और एक वीडियो आने वाला है जिसमें मैं बताऊंगा कि किस सब्जेक्ट से मैक्सिमम नंबर ऑफ वेटेज पूछा गया। वहां से जैसे मैंने कहा कुछ मैं तीन चार सब्जेक्ट ऐसा बताऊंगा। अभी देखो कितना सारा सब्जेक्ट है, इसमें से मैं ऐसा बता दूंगा ना, कुछ थ्री स्टार सब्जेक्ट, कुछ टू स्टार सब्जेक्ट, कुछ वन स्टार सब्जेक्ट। अब ये क्या होता है, ये मेरा पैटर्न रहता है गाइडेंस सीरीज का। मैं हमेशा गाइडेंस सीरीज सबका लाता हूँ, जैसे अभी Mp sub engineer का हो गया, S S C J E, R R B J, guidance series में हर चीज़ लाता हूँ। जैसे इसमें अभी आपको क्या क्या मिलने वाला है, ननटेक का syllabus, टेक्निकल का syllabus, सैलरी कितना मिलने वाला है, प्रमोशन कैसा होता है, राइट, कटअप कितना आपका गया है प्रीवियस ईयर में, अभी क्या कटअप जाने वाला है। तो ये पूरा का पूरा गाइडेंस है ताकि आप लोग को सब चीज़ मिल जाए। व्यू आए ना आए मेरे लिए मैटर नहीं करता, मेरे लिए मैटर करता कि आप लोग का हेल्प करना, ठीक है। और ना ही मैं यहाँ पे पेड कोर्स कोई बेच रहा हूँ कि भाई ये वीडियो बनाने के पीछे मकसद ये है कि पेड कोर्स बेचना, नहीं, मुझे हेल्प करना है, आप लोग का हेल्प हो जाए वो मेरे लिए बेटर है। और बाकी मैं पढ़ाऊंगा, जो लाऊंगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट में अभी लाऊंगा। अगर आप लोग का सपोर्ट रहे, आप लोग चाहे, जैसे मैं मैकेनिकल का फैकल्टी में लाता हूँ, सिविल का भी पढ़ाता हूँ, तो आप लोग चाहो तो मैं ला सकता हूँ। खैर जैसे मैंने कहा, तो ये सभी चीज़ें जहाँ से आपको टॉपिक पूछा जाता है। अभी मैं आप लोग को डायरेक्ट नहीं बोलूँगा, ठीक है, कि कौन कौन सा सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। वैसे मैं अगर बात करूँ तो जैसे अगर मैं यहाँ पे बताऊँ तो हाइड्रोलॉजी है ना, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है, सर्वेइंग से काफ़ी, अभी मैं नहीं बोलूँगा, एफएम से भी रहता लेकिन अभी नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा जब पूरा का पूरा एनालिसिस चल रहा है, जैसे बन जाएगा वीडियो आप लोग को मिल जाएगा, इजंट it. चलिए, तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, फॉलो करना मुझे, उत्तम सर को फॉलो करना, हमेशा फॉलो करते रहिए, आपको ए टू जेड जो मिलेगा ऑथेंटिक और सही मिलेगा। और गाइडेंस सीरीज तो इसका नहीं, आने वाले जितने भी जॉब अपडेट्स है सबका मैं लाता हूँ, और गवर्नमेंट जॉब अपडेट मैं डेली बेसिस पे लाता हूँ। कोई भी अगर अच्छा जॉब आए, गवर्नमेंट जॉब रहे या प्राइवेट रहे, अच्छा है तो मैं आप लोग के लिए अपडेट लाता हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए गाइज, I hope so कि आप लोग को काफ़ी अच्छा लगा होगा। और जैसे मैंने कहा, आप चाहो तो खुद भी ओल्ड पेपर को डाउनलोड कर सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट से जाके, और यहाँ से आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। सिंपली आपको लिखना P B dot M P dot G O V dot in, तो यहाँ से आपको खुद ही आप पेपर का एनालिसिस करके देख सकते हो किस पेपर से कितना क्वेश्चन पूछा गया, किस किस सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चन पूछा गया, सब चीज़ खुद भी कर सकते हो। लेकिन अगर हम हैं तो कोई गम नहीं है, बस आपको फॉलो करना है। चलिए तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में। And I hope so video अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, काफ़ी मेहनत करके बनाया जा रहा है। और जो नेक्स्ट वाला जो वेटेज है उसको भी मैं थंबनेल बन, बन गया है, देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज वेटेज बन चुका है, लेकिन अभी तक कंटेंट बन रहा है। जैसे बन जाएगा मैं आप लोग के पास ले आऊँगा। तो फटाफट आप लोग को क्या करना है, लाइक कर लेना, कमेंट करके बताना कैसा लगा। अगर कोई डाउट रहे तो कमेंट कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। एंड मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए good bye and God bless you all.